अब मैं परमदेश भक जनता के सेवक और आहिंसा के पुजारी आपके महान नेता श्रीमान तरीकाल जी से निविदन करूँगा कि वो आप से दोशब कहें नारायन नारायन देविया और सज्जनों मैं उन नेताओं में से नहीं हूँ जो लंबे-लंबे भाशन तो देते हैं लेकिन राशन नहीं देते मैंने ये तय कर लिया है कि मैं बोलूँगा बहुत कम लेकिन सेवा करूँगा बहुत ज्यादा आप बहुत महान एत रिकाल जी मास्टर वरना आप जैसे नेता तो मदारी बनकर तमाशा दिखाते हैं बादों की डुगडुगी बजाते हैं और वोड लेकर चंपत हो जाते हैं मैं आपसे एक सवाल पूछना चाता हूँ हर नेता किसी ना किसी पुराने नेता के आदर्शों पर चलता है आप किस निदा के आदर्शों पर चलेगी बड़ा अच्छा सवाल पूछा इस नोजवान ने तो आपके सवाल का जवाब ये है कि मैं महात्मा गांधी जी को अपना आदर्श मानता हूँ यानि कि हिंसा से नफरत और अहिंसा से प्यार भाईयो ये जूट बोलता है ये ढोगी है गांधी जी के पवित्रे नाम को कैश करना चाहता है नहें भाईयो नहीं मैं ढोगी नहीं हूँ आप चाहें तो मेरे आहिंसा वाली होने को आजमा सकते हैं तो ठीक है अभी आजमा लेते हैं गांदी जी कह दे दे, अगर कोई तुम्हारे एक गाल पर थपड़ मारे, तो दूसरा गाल भी आगे कर दो, भाई सब, दूसरा गाल आगे कर दीचे, इसे कहते हैं धपड़ों की मुसलाधार बारिश, अच्छा तो वो तुम थे, जिसने टेलिफोन पर मुझे धपड़ मानने का चैलेंज किया था, जी हाँ,